कुम्ब राशी तडब तडब कर बहुत जी लिया अपने कल से आपकी किस्मत बदलेगी नमस्कार दोस्तो जय भूले नार दोस्तो आज हम आपको 25 जुलई की कुम्ब राशी भवविश्य बताने वाले हैं इस दिन की इंपोर्टन बाते सामाने राशी पल कोंसे बातों का ध्यान रखना है धनर राशी पल लव राशी पल और करियर राशी पल आपका कैसा रहेगा सबी बाते विश्तार पूर वक्त इस वडियो में चर्चा करेंगे हर एक बात को जानना बेहत जरूरी है तो इस वडियो को बिलकुल भी मिसना करें और हमारे चैनल ट्रिनिक राशी पल को सब्सक्राइब करें क्योंकि चानल को सब्सक्राइब करने के बाद क्रिप्टो क्रेलेटेड लेटेस वीडियो जो या फिर अपडेट्स आपको पल पर मिलते रहेगी तो चलिए समय ना गवाते हुए जानते हैं कुम राशी के बारे में दोस्तों आपका तल करवया दोस्तों के लिए परिशानी पैदा कर सकती हैं आर्तिक पक्ष के मजबुत होने की पूरी संभवना आज की दिन बन रही हैं अगर आपने किशी शेक्स को पैसा उदार दिया था तो आज आपको वह पैसा वापस मिलने की उम्मिद है आपको परिवार के सदेशियों और दोस्तों के साथ बिताने के लिए परियाप्त समय मिलेगा आपके प्रिय का प्यारा सा बरताओ आपको खास होने का अन्वो कराएगा इन लमों का पुरा लुपत उठाएगा मोज मस्ती के लिए गूमना संतो जनक रहेगा सुबहत जिवन साती से आपको कुछ ऐसा मिल सकता है जिससे आपका सारा धिन खुश गवार गुजरेगा काम की अधिक्ता आपको मानसी करूप से परिशान कर सकती है हालकि शाम के वक्त में थोड़ी देर ध्यान करके ही आप अपनी उर्जा वापस पा सकते हैं तो जिले अब बात करते हैं आपका सामने सारा शिपल कैसा रहेगा उसके बारे में दूसरों की साथ खुशी बाटनी से सेहत और विखिलेगी आपको हमरी सराही की शराब, सिगरेट इस तरह की चीजों पर पैसा खर्च ना करे ऐसा करना आपके स्वास्ते तो खराब करता ही है, आपकी आर्तिक सिती भी इससे बिगड़ती जाएगी गर में कुछ बदलाव लाने के लिए पहले बाकी लोगों की राहे भली बांती जांच लीजेगा रोमांस को जटका लगेगा और आपकी किम्ती तोफे भी आज जादू चलाने में विफल रहेंगे अपनी खासियत और भविशे की उजनाओं पर फिर से सोचने का समय है जीवन साति द्वारा प्रिवार और मित्रों के बीच नकरत्मक तरीके से आपके वयवाही जीवन की निजी बाते उजागर हो सकती हैं वक्त तक कैसे गुजर जाता है इस बात का अहसास आपको अपनी किसी पुराणे मित्र से मिल सकता है तो चले अब बात करते हैं आपको कौनसे बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में दोस्तों खुश हो जाए क्योंकि अच्छा समय आने वाला है और आप स्वय में अत्रीक्त उर्जा का अंभो करेंगे यदि श्यादी शुदा हैं तो आज अपने बच्चों का विशेश ख्याल रखेगा क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते तो उनकी तबियत बिगड़ सकती है और आपको उनके स्वास्ते पर काफी पैसा खर्च करना पड़ सकता है जिवनसाती आपको दुम्रपन की लट से चुटकारा पाने के लिए प्रेरित करेगा दुसरी बुरी आदते चुटने के लिए बड़िया सा समय है क्योंकि जब लोहा गर्म हो तबी वार किया जाता है नए रोमांस की संभवना प्रबर है प्रेम का खूल आपके जिन्दगी में जल्द ही खिल सकता है आप अपने जिवनसाती के साथ समय गुजारेंगे लेकिन किसी पुराणी बात के फिर से सामने आने की वज़र से आप दोनों के बीच कहा सुनी होने की अशंका है अगर आप कोशिश करते हैं तो आप अपने जिवनसाती के साथ अपने जिवन का सबसे अच्छा दिन गुजार सकते हैं सबता में चुट्टी वाले दीन स्मार्टफोन स्क्रीन पर बॉस का नाम देखना किसे अच्छे लगता है क्या बला लेकिन इस बार आपके साथ यही हो सकता है तो चलिए बात करते हैं कि किस तरह से आपकी किसमत बदलने वाली है उसके बारे में जानते हैं दोस्तों किसमत बहुती जबर्दक तरीके से आपका बदलने वाला है आपको कुछ दिनों में अच्छा कासा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता बहुती कम बजो की परिश्रम से मिल जाएगा साथी साथ जीवन में आगे बढ़ने के लिए आपको अपने गुरुवरियों की सलाह लेनी जरूर चाहिए जो भी आपके गुरु हैं चाहे आपसे बड़े हो या फिर छोटे हो उनसे सलाह जरूर लिजेगा और अपने करियर में कुछ बदला जरूर खरेगा तो दोस्तों आप बात करते हैं आपका धन और करियर अशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आज आप किसी जानकार द्वारा दिये गए व्यवसाइक प्रस्ताओं के बारे में सोचेंगे आप इस बात से कुछ परिशान रहेंगे कि आपको क्या करना चाहिए आप इससे जुड़े या नहीं आज समय निकाल कर अपने आउसरों के बारे में सोच ले वैसे ये व्यवसाइब आप लिए अच्छा रहेगा आपका आकरशक बरताओ दूसरों का ध्यान आपकी तरफ खीचेगा पैसों की कमी आज घर में कलग की वज़वब बन सकती है ऐसी स्थिति में अपने घर के लोगों से सोच समझ कर बात करें और उनसे सलाह ले दोस्तों ऐसा लगता है कि पारिवारिक मुर्चे पर आप ज़्यादा खुश नहीं है और कुछ अर्चनों का सामना कर रहे हैं आपके जीवन में प्रेम की बाहर आ सकती है आपको जरूत है तो बस अपने आँख कान खुले रखने की इस राशी के लोग बड़े ही दिल्चस्प होते हैं ये कभी लोगों के बीच रखकर खुश रहते हैं तो कभी अकेले में ही हलाकि अकेले वक्त गुजरना इतना आसन नहीं है फिर भी आज दिन में कुछ समय आप अपने लिए जरू निकाल पाएंगे जीवन साथी की मासूमियत आपकी दिन को खास बना सकती है अपनी जीवन साथी के साथ आप कही बाहर गुमने फिरने का प्लैन बना सकती है जिसले कि आपका मोड फिर से खुशगवार जो कि हो जाएगा जीवन साथी के साथ समय बिता कर आपके बीज में जो भी शक का महूल था यह फिर आपके बीज जो भी दूरिया बनी हुई थी उसको आप खत्म कर सकते हैं जीवन साती से आप अपनी वो बाते शेयर कर सकते हैं जो कि किसी के साथ शेयर करना आपको उतना परफेक्ट या फिर अच्छा नहीं लगता है जीवन साती से अपने करियर के बारे में कोछ राय भी ले सकते हैं मुश्किलों के दीन अब खत्म हो गए हैं अब आपको अपने जीवन को नई दीशा देने के बारे में विचार करना होगा तो दोस्तों अब बात करते हैं आपका लव रशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आपकी किसी रोचक और अकरशक व्यक्ति से मिलन के असर दिख रहे हैं मौका हाथ से ना जाने दीजेगा अपनी बावनाओं को अभी व्यक्त करने के लिए आपको साहस जुटाना होगा पराइंत में मिली सपलता आपकी जिन्दिगी को बदर कर रख दीगी आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्तर शिवल कैसा रहेगा उसके बारे में आज ज़्यादा काम की वज़े से ठकावट पूरे दिन बनी रहेगी अपने आपको ब्रेक दे आपको इसकी जरूत है आपको पता ही कि आप ढंग से काम नहीं कर पाएंगे तो क्यों ना आप घर जाएं और आराम करें स्वास्त बहुत जरूरी है अगर आपका शरीर अच्छा नहीं रहा अगर आप स्वास्त और फिट नहीं रहेंगे तो किसी भी काम में आप समय पर जो कि उसमें पूर्तता नहीं कर पाएंगे किसी भी कारे में quality नहीं ला पाएंगे और किसी भी कारे को दिये हगे शमय पर पुरा नहीं कर पाएंगे हर वाक्त मैं आपको यह बताते रहता हूं स्वास्तागर अच्छा रहेगा तो ही आप अपने काम को समय पर और quality के साथ पुरा कर पाएंगे तो स्वास्ता का अच्छा रहना बेहस दरूरी है इसलिए व्यायम और योगा जरू कीज़ेगा तो दोस्तो कुछ इस तरह से आपका जूकिक उम्राशिपल रने वाला है वीडियो सच में अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करेगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के संच शेर करेगा और हमारी चैनल ट्रेंडिंग रशिपल को सब्सक्राइब जरू करेगा तो दोस्तो आज की सुटो में बस इतना ही मिलते अगने वीडियो के साथ धन्यवाद